हेलो दोस्तों, मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं ट्रेडिंग लैब चैनल पर। दोस्तों, मेरे पास एक रिक्वेस्ट आई थी कि सबसे बढ़िया जो तरीका है, सबसे अच्छा तरीका, सबसे स्ट्रेसफुल तरीका ट्रेलिंग STOPLOSS कर, को चलाने का, ट्रेल करने का STOPLOSS को, और वो क्या है। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले मैं इस वीडियो में आपको ट्रेलिंग STOPLOSS के बारे में बताऊंगा कि ट्रेलिंग STOPLOSS क्या होता है और इसके कितने फ़ायदे हैं ट्रेलिंग STOPLOSS के। और नेक्स्ट जो वीडियो होगा उसके अंदर मैं सबसे अच्छा तरीका आपसे शेयर करूंगा कि ट्रेलिंग STOPLOSS का सबसे बढ़िया तरीका कौन सा होता है। अब ट्रेलिंग STOPLOSS क्या होता है दोस्तों, सबसे पहले देखिए, सबसे पहले अगर आप zerodha में अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो यहाँ पे दोस्तों इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक ओपनिंग का लिंक का ओपन करने के लिए लिंक मिल जाएगा। आप उस लिंक को क्लिक कर सकते हैं और zerodha कस्टमर केयर से आपको कॉल आ जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे बढ़िया जो तरीका है वो ट्रेलिंग STOPLOSS को STOPLOSS को ट्रेल करने का, वो दोस्तों देखिए एक इंडिकेटर होता है बहुत ही बढ़िया, वो अलग वीडियो में शेयर करेंगे, लेकिन आप इस वीडियो में ये समझिए कि ट्रेल करना क्या होता है और क्यों आप ट्रेल करो STOPLOSS को। देखिए <clears throat> STOPLOSS आपको पता है कि क्यों लगाया जाता है। STOPLOSS इसलिए लगाया जाता है कि अगर आपने कोई, आपके पास कोई सेटअप है और वहाँ पे उस वो सेटअप नहीं चलता तो आप एक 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 स्टेज है कि उसके बाद वो सेटअप इनवैलिडेट हो जाता है कि आप वो मतलब वो सेट वो आपका जो है सेटअप नहीं चला तो एक स्टेज के बाद आप उस ट्रेड से निकल जाते हैं। तो आप <clears throat> अपने STOPLOSS को ऐसी जगह पे लगाते हैं जहां से कि ये श्योर हो जाता है कि हाँ ये वाला ट्रेड सेटअप जो है वो फेल हो गया। तो क्योंकि देखिए ये आपको एक स्टेज पे आके उस ट्रेड में से निकलना ही पड़ेगा, आप ये नहीं कर सकते कि उस ट्रेड में इनडेफिनेटली बैठे रहें। वो आपके लिए, आप देखिए आपके लिए और आपके अकाउंट के लिए वो अच्छा नहीं होता। तो यहाँ पे जब आपको ट्रेल करना है, देखिए मैं अब आपको टेन मिनट के चार्ट पे दिखाऊंगा कि ट्रेलिंग STOPLOSS क्या क्या होता है। देखिए सबसे पहले आपने मान लो आपने ये रेंज फॉर्मेशन का वेट किया, यहाँ पे देखिए रेंज जो है मैंने आपको पहले भी बताई थी कि आपने रेंज फॉर्मेशन का यहाँ पे वेट करा और यहाँ पे एक रेंज बन गई आपके पास शुरू के 10 मिनट की। देखिए शुरू के 10 मिनट की रेंज को इसने यहाँ पे ब्रेक कंसिडरेबली नहीं किया और फिर देखिए इसने ऊपर की तरफ रेंज ब्रेकआउट किया, कहाँ, ये वाली कैंडल पे, ये वाली कैंडल पे इसने ब्रेक करा। अब ट्रेलिंग STOPLOSS क्या कहता है, मान लो आपने यहाँ पे एंट्री ले ली, ठीक है, इस बात को समझो, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। आपने यहाँ 3110 पे एंट्री ले ली जब इस रेंज को इसने ब्रेक किया, और आपने STOPLOSS कहाँ लगाया, STOPLOSS आपने मान लो डे के लो के नीचे लगा दिया, या फिर आपने जो फर्स्ट फाइव मिनट का लो बना था वहां लगा दिया 3053 पे। अब आप चाहते हो, अब मान लो ये स्टॉक जो है ऊपर निकल गया, ठीक है, यहां से ये ऊपर निकल गया थोड़ा सा, यहाँ जहाँ आपने एंट्री ली यहाँ से ऊपर चला गया यहाँ, तो आप क्या करोगे, आप ये चाहोगे कि जो मेरे पास प्रॉफिट आ रहा है या जो मेरा रिस्क है, रिस्क कितना चल रहा है आपका three one three three minus three zero five three, यानी 80 पॉइंट्स का चल रहा है। <clears throat> तो आप क्या करोगे कि आप अपने STOPLOSS को अपडेट कर दोगे और एडिट कर दोगे। एडिट करके आप इस रेंज के नीचे ले आओगे, क्योंकि आपको पता है कि अगर ये रेंज, इस ये वाली जो रेंज बनी हुई है, ये जो रेंज बनी है, इस रेंज को अगर ये ब्रेक कर देता है और नीचे की तरफ आ जाता है तो मेरा सेटअप इनवैलिडेट हो जाएगा। देखिए होने को तो कुछ भी हो सकता है, तो आप अपने आप अपने रिस्क को कम करोगे ना। जो आपका इनिशियली रिस्क आ रहा था, आपका इनिशियली रिस्क यहाँ इतना आ रहा था, आप क्या करोगे उसको अपने, जब जैसे ये थोड़ा सा ऊपर निकला, ऊपर निकलने का वेट करना पड़ता है और कैंडल क्लोज का, तो आप अपने STOPLOSS को यहाँ पे ले आओगे इस रेंज के नीचे। और देखिए फिर ये और ऊपर गया यहाँ पे लास्ट के सवा तीन बजे, तो आप क्या करोगे अपने STOPLOSS को इस ये वाले हैमर के और नीचे ले आओगे। अब देखिए मार्केट बंद हो रही थी, तो आप आपका जो आपका जो स्टॉक आपका जो आ, सेल ऑर्डर है वो देखिए यहाँ STOPLOSS तो आपका यहाँ है, लेकिन मार्केट बंद होते होते आपका ऑर्डर मान लो तीन बीस पे आपने काटा उसको, तो आप वो यहाँ पे हाई लेवल पे आपका एग्जीक्यूट होगा। तो यहाँ पे ट्रेल का आपको क्या फायदा हुआ, ट्रेल का दोस्तों ये फायदा हुआ कि जो आपका इनिशियली रिस्क था, इनिशियल जो रिस्क था वो आपका रिड्यूस हो गया। और ट्रेडिंग जो होती है दोस्तों, वो ट्रेडिंग जो रिस्क मैनेजमेंट होती है, ट्रेडिंग कोई कहीं पे पैसा नहीं लगा हुआ, सब लोग अपना अपना पैसा रोज़ जो है मार्केट में अपने अपने अकाउंट में लेके बैठते हैं, और कोई लूज़ करता है और तो कोई गेन करता है, किसी का पैसा किसी के पास ट्रांसफ़र होता है डेली के डेली। तो यहाँ पे मार्केट में कहीं पे कुछ भी पेड़ पे नहीं लगा हुआ कि पेड़ पे लगा हुआ है और सबको डेली पैसा मिल रहा है, नहीं, एक का पैसा दूसरे के पास जा रहा है मार्केट में। कभी जो है देखिए बड़े जो ऑपरेटर है, कभी ऑपरेटर ऑपरेटर रिटेलर का पैसा ले लेते हैं, कभी रिटेलर रिटे, प्रोफेशनल ट्रेडर एमेच्योर वालों का ले लेते हैं पैसा। <clears throat> तो डेली यही चलता है। कई बार होता है कि कई बार ऑपरेटर भी धोखा खा जाता है, तो ये वो बहुत रेयर होता है, लेकिन ऑपरेटर भी धोखा खाते हैं। वो भी अलग से बताऊंगा कि कैसे ऑपरेटर भी जो है ट्रैप में फंस जाते हैं, ऑपरेटर भी इस चीज़ से अछूते नहीं है। <clears throat> तो यहाँ पे देखिए आपको क्या फ़ायदा हुआ, जैसे ये स्टॉक ऊपर गया तो आप अब ट्रेल करने के बहुत तरीके हैं, लेकिन वो तरीके बहुत हैं, वो आपको एकदम समझ में आ जाएंगे अगर आपको ये समझ में आ गया कि आप ट्रेल क्यों कर रहे हो और ट्रेलिंग है क्या। ट्रेल क्या है कि अच्छे बच्चे की तरह आपने हाथ पकड़ा और सीधा सीधा चलते रहे। अच्छे बच्चे की तरह मार्केट अगर जाए जा रही है तो मार्केट के प्राइस के पीछे पीछे चल रहे हो, पीछे पीछे चल रहे हो। लेकिन इसमें सबसे ज़रूरी और महत्वपूर्ण बात TrailingStoploss में ये होती है, जो मैं आपको बताऊंगा, वॉलेटिलिटी। क्या होता है कि कई बार आप जो है वो ट्रेल इतनी टाइट कर देते हो कि आपका वो, मान लीजिए आपने ये यहाँ पे आया स्टॉक, ठीक है, मान लीजिए यहाँ पे था, ठीक है, ये यहाँ पे यहाँ पे आ गया, आपने अपना Trailing Stoploss इस कैंडल के के पीछे लगा दिया। ये यहाँ पे क्या करेगा, देखिए यहाँ पे इसने आपका यहाँ पे हिट कर दिया, ये हिट करके फिर बड़ी मूव दी। तो जब आप Trailing Stoploss को इतना टाइट लेके चलते हो प्राइस के साथ साथ, समझो इस बात को कि उस प्राइस की वॉलेटिलिटी उसको काट दे, तो वो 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 STOPLOSS बहुत ज़्यादा आपका एकोमोडेटिव नहीं है। कि जो वॉलेटिलिटी वॉलेटिलिटी क्या है कि स्टॉक ऊपर जाएगा फिर नीचे आएगा, ऊपर जाएगा नीचे आएगा, एकदम ऊपर नहीं जाएगा, एकदम एक लाइन से ऊपर नहीं गया, ऊपर गया फिर नीचे आया, ये वॉलेटाइल है, वॉलेटिलिटी है इसकी, अपनी रिट्रेसमेंट कह लो, वॉलेटिलिटी कह लो। तो यहाँ पे आपको वॉलेटिलिटी को केटर करने के बहुत सारे तरीके होते हैं, बहुत सारे तरीके हैं और बहुत सारे इंडिकेटर्स भी हैं, प्राइस एक्शन बेस्ड भी हैं, और जो कि बहुत बहुत अच्छे चलते हैं Trailing Stoploss के मामले में। तो दोस्तों ये अगर आपको Trailing Stoploss समझ में आया है इसमें कि Trailing Stoploss का कॉन्सेप्ट क्या है, अभी आप सिर्फ ये समझो, उसके बाद अगले वीडियोस में मैं आपको बता दूंगा कि Trailing Stoploss करने के क्या-क्या तरीके होते हैं और सबसे अच्छा तरीका कौन सा है। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये Trailing Stoploss आपको समझ में आया होगा। समझ में आया तो ज़रूर दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा ताकि आ, आ, और SHARE ज़्यादा कीजिएगा ताकि जो भी आपके फ्रेंड्स हैं उनको भी इस फ्री चैनल के माध्यम से सीखने का मौका मिले। Thank you दोस्तों।